नमस्कार मैं सबी के साथ हूँ तानिया गुपता बड़ी ख़बर आ रहे है उत्तर प्रदेश से उत्तर प्रदेश सेंट्रल सिया वक बोड के चेर्मेन वसीम रिजवी ने एक बार फिर मदर्सों को बैंड कराने की दर्ख्वास की है हम आपको बता दे कि वसीम रिजवी ने नरेंद्र मोधी भारत के प्रदान मंत्री को चिठी लिखी है और ये बात कही कि वो मदर्सों को जल से जल बैंड कर दें या बंद कर दें नहीं तो आदे से जादा ISIS का समर्थन हो जाएगा क्योंकि पूरी दुनिया में ये कहा गया है कि कोई भी मिशन चलाने के लिए बच्चों का निशाना बनाया जाता है और इस वक्त दुनिया में ISIS एक खदरनाक आतंगी संगधन है जो धीरे धीरे पूरी दुनिया में मुसल्मान अबादी वाले छेत्रों में अपनी में ISIS के समर्टक खुले तोर पर दिखाई दे रहे हैं और बहुत बड़ी पेमाने पर मदर्से से इसलामिक तालीम लेने वाले बच्चों को आर्थिक मदद पहुचा कर इसलामिक सिक्षा के नाम पर उनको दूसरे धर्म से काटा जा रहा है और समाने सिक्षा से दूर किया मती सोच पैदा की जा रही है जो हमारे मुसलमान बच्चों के लिए घातक है और साथ ही साथ देश के लिए एक बड़ा खत्रा है उपरयोग परिस्तितियों को दिश्टिगत रखते हुए देश हित और मुसलिम बच्चों की अच्छे भविश्य के हित में मेरा ये जाए और हाई स्कूल पास करने के बाद अगर बच्चा स्वैम धर्म प्रचार की तरफ जाना चाहता तुछ मदर्से में दाकिला ले सकता है अर्थात मदर्सों में प्रवेश हाई स्कूल करने के बाद की जाने के विवस्ता सुनिश्चित हो जाए इससे ही ओधा होगा कि बच्चा स्कूल में सही तरीके से हाइ स्कूल तक कि समाने सिक्षा ग्रहन कर सकेगा और बच्पन से लेकर हाइ स्कूल तक हर वर्ग वहर धरम के बच्चों के साथ बैठकर उसे सिक्षा ग्रहन करने वहर धरम को समझने का मौका भी बिलेगा उसके बाद अगर मदरसे में प्र झाल झाल झाल